दादी माँ के 50 अनमोल बेबी केयर टिप्स। नमस्ते फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आज के वीडियो में, जहां हम दादी माँ के 50 अनमोल बेबी केयर टिप्स लेकर आए हैं। ये टिप्स सदियों से हमारे बुजुर्गों के अनुभव पर आधारित है और आज भी उतने ही कारगर है। तो चलिए शुरू करते हैं छोटे बच्चों की देखभाल को और भी आसान और सुरक्षित बनाने के लिए। नंबर एक, नवजात बच्चे को हल्के गर्म पानी से नहलाएं। सर्दियों में बच्चों को ठंड से बचाने के लिए हल्के गर्म पानी बेहतर होता है। दो, सिर पर तेल की मालिश करें। दादी माँ कहती है कि सिर की हल्की मालिश से बच्चों का मस्तिष्क मजबूत होता है। तीन, सर्दी से बचाने के लिए शहद और अदरक का रस। थोड़ी सी मात्रा में शहद और अदरक का रस बच्चे को सर्दी से बचाता है। छोटे बच्चों के लिए डॉक्टर की सलाह जरूर लें। चार, गुनगुने सरसों के तेल से मालिश। सरसों के तेल की मालिश से बच्चे की त्वचा मजबूत और स्वस्थ रहती है। पाँच, छोटे बच्चे को दही न खिलाएं। बहुत छोटे बच्चों को दही नहीं खिलानी चाहिए, खासकर ठंड में। छः, नहलाने से पहले सिर पर तेल जरूर लगाएं। इससे सिर में ठंड नहीं लगती और बाल भी मजबूत रहते हैं। सात, रात में सोने से पहले पैर की मालिश। इससे बच्चों की नींद गहरी होती है और उनका विकास बेहतर होता है। आठ, नाभि पर घी लगाएं। दादी माँ का कहना है कि इससे पेट दर्द और गैस से आराम मिलता है। नौ, बच्चों के दूध में हल्दी एक चुटकी। इससे क्या होगा? हल्दी दूध को गर्म और पोषक बनाती है। दस, नवजात के लिए कपड़े धोने में रीठा का उपयोग। इससे बच्चों की त्वचा को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता। ग्यारह, सोने के समय माथे पर घी लगाएं। इससे बच्चे को अच्छी नींद आती है। बारह, बच्चों को धूप में हल्का सा तेल लगाकर बिठाएं। इससे शरीर को विटामिन डी मिलता है। तेरह, पेट की मालिश हमेशा हल्के हाथों से करें। इससे पाचन सही रहता है। चौदह, बच्चों के बिस्तर पर नीम की पत्तियां रखें। इससे मच्छर और कीड़े बच्चे से दूर रहते हैं। पंद्रह, ठंड के दिनों में बच्चे को ऊनी कपड़े जरूर पहनाएं, पर ध्यान रहे ऊनी कपड़े सीधे शरीर से ना छुए, नीचे सूती कपड़े जरूर पहनाएं।
सोलह, आँखों में गुलाब जल का एक बूंद। अगर बच्चे की आँखों में जलन हो तो गुलाब जल से राहत मिलती है, पर डॉक्टर की सलाह आवश्यक है। सत्रह, नाभि पर सरसों का तेल डालें, इससे पेट के कीड़े दूर होते हैं। अठारह, बच्चे की मालिश के बाद तुरंत नहलाए नहीं, मालिश के बाद थोड़ा समय दे ताकि तेल शरीर में अच्छे से समा सके। उन्नीस, नहलाते समय मुल्तानी मिट्टी का प्रयोग, इससे बच्चे की त्वचा चमकदार और स्वस्थ रहती है। बीस, आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बच्चे की मालिश करें। तुलसी और अजवाइन से बनी जड़ी बूटियां फायदेमंद होती हैं। इक्कीस, गर्मी में हल्के सूती कपड़े पहनाएं, इससे बच्चे को आराम महसूस होता है। बाईस, घरेलू बनावट का खिलौना दें। बच्चों को कपड़े या लकड़ी के खिलौने दें, ये सुरक्षित होते हैं। तेईस, बच्चे के खिलौनों को रोज साफ करें, इससे उन्हें बैक्टीरिया से दूर रखा जा सकता है। चौबीस, अदरक का हल्का काढ़ा सर्दियों में पिलाएं, इससे बच्चे की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। पच्चीस, रात में सरसों के तेल की हल्की मालिश पैरों पर, इससे बच्चे को आराम मिलेगा और ठंड नहीं लगेगी। छब्बीस, पैरों की उंगलियों के बीच साफ कपड़े रखें, इससे फंगल इन्फेक्शन नहीं होगा। सत्ताईस, काजल का उपयोग ना करें, इससे आंखों में इन्फेक्शन हो सकता है। अट्ठाईस, नवजात को साफ सुथरा दूध पिलाएं, दूध हमेशा उबाल कर ही दे। उनतीस, बच्चे को सोने से पहले पेट के बल लेटाएं, इससे उनके पेट की गैस कम होती है। तीस, बच्चों को रोज एक नई कहानी सुनाएं, इससे उनकी सोचने की क्षमता बढ़ती है। इकतीस, नीम के पत्तों का रस बालों में लगाएं, इससे बाल मजबूत होते हैं। बत्तीस, बच्चों को धूल मिट्टी से दूर रखें, इससे एलर्जी से बचा जा सकता है। तैंतीस, बच्चे को सही समय पर टीकाकरण कराएं, टीकाकरण से बच्चे कई बीमारियों से सुरक्षित रहते हैं। चौंतीस, बच्चों को बहुत ज़्यादा चीनी ना दें, इससे उनके दांत कमज़ोर हो सकते हैं। पैंतीस, बच्चे को अधिक पानी पिलाएं, गर्मियों में ज़्यादा से ज़्यादा पानी देना चाहिए।
36 बच्चों के बालों में हफ्ते में एक बार नारियल तेल की मालिश करें, इससे बालों का विकास बेहतर होता है। 37 शहद और अदरक की हल्की मात्रा सर्दियों में दें, इससे सर्दी खांसी में आराम मिलेगा। 38 घर में बच्चों के लिए साफ सुथरा माहौल रखें। बच्चों की सेहत के लिए साफ सफाई बहुत ज़रूरी है। 39 बच्चे को हाथ मुंह धोने की आदत डालें, इससे उनकी हाइजीन सही रहती है। 40 बच्चों को बाहर खेलने दें, इससे उनकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है। 41 कपड़ों में चंदन का पाउडर डालें, इससे कपड़े ठंडक देंगे और बच्चे को राहत मिलेगी। 42 धनिया के पानी से बच्चों को नहलाएं, इससे त्वचा में ठंडक महसूस होगी। 43 हर रोज बच्चों को सोने से पहले कहानी सुनाएं, इससे उनकी कल्पना शक्ति और सोचने की क्षमता बढ़ेगी। 44 नवजात को दूध पिलाते वक्त ध्यान रखें। दूध देते वक्त बच्चे का सिर हमेशा ऊपर की तरफ रखें। 45 बच्चों के नाखून हमेशा छोटे रखें, इससे बच्चे खुद को चोट नहीं पहुंचाएंगे। 46 खुजली से राहत के लिए एलोवेरा का जेल लगाएं, इससे बच्चे की त्वचा को ठंडक मिलेगी। 47 गुनगुने पानी से बच्चों को नहलाएं, इससे उनकी त्वचा स्वस्थ और नरम रहेगी। 48 तेज धूप में बच्चों को बाहर ना निकालें, गर्मियों में बच्चों को घर के अंदर ही रखें। 49 बच्चों के पेट पर हल्का सा तेल मलें, इससे उनका पाचन तंत्र बेहतर होता है। 50 बच्चों को रोजाना धूप में 10 मिनट जरूर बिठाएं। धूप से उन्हें विटामिन डी मिलता है, जो हड्डियों के लिए बहुत ज़रूरी है। उम्मीद है दादी माँ के इन 50 अनमोल टिप्स से आपको बच्चों की देखभाल में मदद मिलेगी। इस वीडियो में दी गई जानकारी सिर्फ सामान्य जानकारी और दादी माँ के अनुभव पर आधारित है। किसी भी स्वास्थ्य समस्या या संदेह की स्थिति में अपने डॉक्टर या बाल रोग विशेषज्ञ से सलाह लेना जरूरी है। हर बच्चे का शरीर अलग होता है, इसलिए किसी भी घरेलू उपाय या टिप्स को अपनाने से पहले विशेषज्ञ की सलाह अवश्य लें।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें और ऐसी ही और भी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्ते, चाओ।